दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर एक बार फिर चलते हैं राजस्थान के पश्चिमी छोर पर बसे बीकानेर शहर। बीकानेर के महाराजा गंगा सिंह जी के पूरे जीवन काल के बारे में जानेंगे, किस तरह से अपना उन्होंने अपना पूरा जीवन जो है दूसरों की सेवा में लगाया। केसरे हिंद, कलयुग के भागीरथ जैसे कई सारी उपाधियों से सम्मानित महाराजा गंगा सिंह जी के ऊपर बना ये पूरा वीडियो ज़रूर देखें और समझें कि उस ज़माने में जो हमारे राजा महाराजा थे वो किस तरह से अपना पूरा जीवन व्यतीत करते थे। महाराजा धीराज गंगा सिंह जी का जन्म 3 अक्टूबर 1880 को बीकानेर में ही हुआ। उनके पिता का नाम महाराजा लाल सिंह था। गंगा सिंह जी बीकानेर के महाराजा लाल सिंह जी की तीसरी संतान थे और डूंगर सिंह जी के छोटे भाई थे, जो बड़े भाई के देहांत के बाद अठारह सौ सतासी में 13 दिसंबर के दिन बीकानेर नरेश बने। उनका पहला विवाह प्रतापगढ़ राज्य की बेटी और दूसरा विवाह बीकम कौर की राजकन्या के साथ हुआ, जिनसे उनके दो पुत्रें और चार पुत्र थे। उनकी प्रारंभिक शिक्षा पहले घर में ही हुई और फिर इसके बाद वो अजमेर के मेयो कॉलेज में अठारह सौ उन्यासी से अठारह सौ चौरानवे के बीच में पढ़े। ठाकुर लाल सिंह जी के मार्गदर्शन में अठारह सौ चौरानवे से अठारह सौ अट्ठानवे के बीच उन्हें प्रशासनिक प्रशिक्षण मिला। अठारह सौ अट्ठानवे में गंगा सिंह जी को फौजी प्रशिक्षण प्राप्त करने के लिए देवली रेजिमेंट भेजा गया, जो उस समय लेफ्टिनेंट कर्नल बेल के अधीन देश की सर्वोत्तम मिलिट्री प्रशिक्षण रेजिमेंट मानी जाती थी। पहले विश्व युद्ध के अंदर फौजी अफसर के बतौर गंगा सिंह जी ने अंग्रेजों की तरफ से बीकानेर कैमल कॉर्प्स के प्रधान के रूप में फिलिस्तीन, मिस्र और फ्रांस के युद्धों में सक्रिय भूमिका निभाई। 1902 में वे प्रिंस ऑफ वेल्स के और 1910 में किंग जॉर्ज पंचम के एडीसी भी रहे। महायुद्ध समाप्त होने के बाद अपनी पुश्तैनी बीकानेर रियासत में लौटकर उन्होंने प्रशासनिक सुधारों और विकास की गंगा बहाने के लिए जो काम किए वे कभी किसी के लिहाज से साधारण नहीं किए जा सकते। 1913 में उन्होंने एक चुनी हुई जनप्रतिनिधि सभा का गठन किया। 1922 में एक मुख्य न्यायाधीश के अधीन अन्य दो न्यायाधीशों का एक उच्च न्यायालय स्थापित किया और बीकानेर को न्यायिक सेवा के क्षेत्र में अपनी ऐसी पहल से देश की पहली रियासत बनाया। अपनी सरकार के कर्मचारियों के लिए उन्होंने एंडोमेंट इंश्योरेंस स्कीम और जीवन बीमा योजना लागू की, निजी बैंकों की सेवाएं आम नागरिकों को मुहैया करवाई और पूरे राज्य में बाल विवाह रोकने के लिए शारदा एक्ट कड़ाई से लागू किया। 1927 में वे Central Recruitment Board of India के सदस्य नामांकित हुए और उसी वर्ष उन्होंने इंपीरियल वॉर कॉन्फ्रेंस में उन्नीस सौ उनतीस में पेरिस शांति सम्मेलन में और इंपीरियल वॉर कैबिनेट में भारत का प्रतिनिधित्व किया। 1920 से 1926 के बीच Ganga Singh ji Indian Chamber of Princes के चांसलर बनाए गए। इस बीच 1924 में लीग ऑफ नेशंस के पांचवें अधिवेशन में भी उन्होंने भारतीय प्रतिनिधि की हैसियत से भाग लिया। शिक्षा के रूप में और करियर के रूप में उन्होंने सब जगह पूरा योगदान दिया। इसके बाद जब बात आती है अपने शहर में योगदान देने की, तो उन्होंने 1899 और 1900 के बीच में पड़े कुख्यात छपनिया अकाल के हृदय विदारक विभीषिका देखी।
और अपनी रियासत के लिए पानी का इंतज़ाम एक स्थायी समाधान के रूप में करने का संकल्प लिया। इसलिए सबसे क्रांतिकारी और दूरदृष्टिवान काम जो उनके द्वारा अपने राज्य के लिए किया गया था वह था पंजाब की सतलुज नदी का पानी गंग कैनाल के जरिए बीकानेर जैसे सूखे प्रदेश तक लाना और नहरी सिंचित क्षेत्र में किसानों को खेती करने और बसने के लिए मुफ्त ज़मीनें देना। इस गंग कैनाल के ऊपर एक पूरा अलग से वीडियो बनाएंगे, उसको आप पूरा ज़रूर देखना और इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। श्री गंगानगर शहर के विकास को भी उन्होंने प्राथमिकता दी, वहाँ कई निर्माण कराए और बीकानेर में अपने निवास के लिए पिता लाल सिंह जी के नाम पर लालगढ़ पैलेस बनवाया। बीकानेर को जोधपुर शहर से जोड़ते हुए रेलवे के विकास और बिजली लाने की दिशा में भी वे बहुत सक्रिय रहे। जेल और भूमि सुधारों की दिशा में उन्होंने नए कायदे कानून लागू करवाए, नगर पालिकाओं के स्वायत्त शासन संबंधी चुनावों की प्रक्रिया शुरू की और राजसी सलाह मशवरे के लिए एक मंत्रिमंडल का गठन भी किया। 1933 में लोक देवता रामदेव जी की समाधि पर एक पक्के मंदिर के निर्माण का श्रेय भी गंगा सिंह जी को जाता है। ऐसा नहीं है कि गंगा सिंह जी ने अपने पूरे जीवन काल में कोई और काम किया ही ना हो, लेकिन सबसे बड़ा काम यही मानेंगे कि इस सूखे प्रांत में जहाँ पर जीवन असंभव था, जिस जगह ने एक पूरा अकाल देखा था, वहाँ पर जीवन को बसाने के लिए संकल्प लेना और उसके लिए अपने पूरे राज खजाने को खाली करना और यहाँ पर पानी लेके आना सबसे बड़ा पुण्य का काम माना जाता है। इस सूखी जगह पर उन्होंने गंगा बहाई, इसलिए उन्हें कलयुग का भगीरथ कहते हैं। 1880 से 1943 तक उन्हें 14 से भी ज़्यादा कई महत्वपूर्ण सैन्य सम्मानों के अलावा 1900 में केसरी हिंद की उपाधि से विभूषित किया गया। 1918 में उन्हें पहली बार 19 तोपों की सलामी दी गई। वहीं 1921 में दो साल बाद उन्हें अंग्रेजी शासन द्वारा स्थायी तौर पर 19 तोपों की सलामी योग्य शासक माना गया था। 2 फरवरी सन उन्नीस को बम्बई में महाराजा गंगा सिंह जी की मृत्यु हो गई। दोस्तों, आज की ये वीडियो थी बीकानेर के महाराजा गंगा सिंह जी के बारे में, कलयुग के भगीरथ के बारे में, केसरे हिंद के बारे में। आपको वीडियो पसंद ज़रूर से आई होगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और उनके साथ इसको ज़रूर से शेयर कीजिएगा। आप वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, वीडियोस के अंदर आपको कोई सुधार के सुझाव लगते हों, आने वाले वीडियोस के कोई टॉपिक आपको सजेस्ट करने हो तो सब कुछ कमेंट के अंदर ज़रूर लिखिएगा। ऐसे ही वीडियोस देखते रहने के लिए MSP Creators Hub को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा।